हेलो बाइस स्वागत आपकी मेरी यूटूब चनल पर आज इस वीडियो में कुछ ऐसे मिस्ट और फैक्ट की बात करने वाले हैं जो कि मोश्टली स्मार्टफोन यूजर्स को पता नहीं रहता तो आज की वीडियो काफी यूसपुल और इंफर्मेटिव रहने वाली है अगर पहले मिस्ट की बात करें तो मोश्टली यूजर्स समझते हैं कि ब्लूटूथ की रेंज सिर्फ 10 तू 15 मीटर रहती है और ब्लूटूथ से केवल आप कुछ फोटो और अपने आईडियो प्रोडक्ट जैसे टी डवलूएस ब्लूटूथ स्पीकर और बारलेस एरफॉन को क ब्लूटूथ ना सर्फ कनेक्टिविटी बल्कि ये काफी काम की टेकलोजी है अगर अंगले मिस्ट की बात करें तो मोश्टली स्मार्ट फोन यूजर्स समझते हैं कि जितनी बड़ी बैटरी होगी उतना अच्छा बैटरी बैकप देखने को मिलेगा बट ये टोटली रॉ प्रोसेसर नहीं है तो चाहिए आपके मोबाल मन 6,000 बैटरीी हो ये 1700 बैतरी हो नहीं देगा तो बेटरी बैकपब करती आपके mobile phone के processor और software पर जो कि आपके battery life को काफी अच्छी तरीके से optimize करता है तो अब अंगली बार जब भी आप एक mobile लाएं तो ना सिर्फ image को देखें बले कि एक अच्छे software और processor को भी जरूर देखें अगर अंगले myths और fact की बात करें तो mostly smartphone user समझते हैं कि आप अपनी private photo को delete कर देंगे तो वो permanently delete हो जाती है ये totally myths है वो photo permanently delete नहीं होती किसी भी recovery software की help से आप उस photo को दबार रेकवर कर सकते हैं जब तक उस photo की memory location पर कोई दूसरी photo ना आ जाए तब तक वो photo's आपकी memory में store रहेगी तो कोसिस करें ऐसी private photos अपने mobile phone से ना लें अगर photo लेते भी हैं तो अपने mobile phone में junk photo add करके 2-3 वार अपने mobile phone को factory reset करें तब साथ उस photo को आप permanently delete कर सकें बट एक बार में कोई भी photo permanently delete नहीं होती अगर अंगले myths और fact की बात करें तो mostly smartphone user समझते हैं कि जितना बड़ा megapixel रहेगा उतनी अच्छी वीडियो और photo quality रहने वाली है तो ये भी एक myths है एक अच्छी photo के लिए ना सिर्फ megapixel बलकि आपके mobile phone का software भी काफी imported हो जाता है iPhone में आपको 12 megapixel के camera देखने को मिलते हैं बट वो बढ़ी ही आराम से Android के 108 megapixel को beat कर देते हैं तो एक अच्छी photo के लिए अच्छा software भी important होता है तो अगले बार जब भी mobile नहीं तो ना सिर्फ megapixel को देखें बलकि एक अच्छे software को भी देखें जो कि फोटो और वीडियो को काफी अच्छी तरीके से processing करके एक अच्छी quality की photo और वीडियो को deliver करेगा अगर अंगले myths और fact की बात करें तो mostly smartphone user समझते हैं कि वो अपने mobile phone का flying mode on कर देंगे तो उनकी location यह फिर activity को कोई trace नहीं कर पाएगा तो यह भी एक myths है अगर आप अपने mobile phone क airplane mode on भी करने तब भी आपकी location को बढ़ी आसानी से trace किया जा सकता है साथी में IEMI number से आपके mobile phone की location और nearest tower को भी बढ़ी आसानी से trace कर लिया जाता है तो यह थे कुछ common myths जो कि मैंने fact के साथ इस वीडियो में आपको बताया है I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा अगर आप एंसे ही gadget stack और tips related वीडियो चाहते हैं तो चैनल को सब्क्राइब कीजिए